हम बनाएँगे हरी मिर्च का अचार। ये अचार आप किसी भी मौसम में बना सकते हैं, ठंडी हो, गर्मी हो या बरसात। इस अचार में हम एक चम्मच यानी कि एक बूंद oil का इस्तेमाल भी नहीं करेंगे और अचार इतना टेस्टी होगा कि आप दो रोटी की बजाय चार रोटी भी खा सकेंगे। आप जितने दिन चाहे स्टोर करके रख सकते हैं, अचार बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ये गारंटी है। बिना oil के बनने वाला ये अचार बहुत ही ख़ास है, क्योंकि बहुत से लोगों को oil से प्रॉब्लम होती है। तो हमने किस ट्रिक से बनाया है, वीडियो पूरा देखिएगा और रेसिपी पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। हमने 200 ग्राम हरी मिर्च ली है, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। जब इन मिर्च को लेकर आएँ तो पानी से धुल लीजिएगा और धुलने के बाद ना अच्छे से पोंछ लीजिएगा, क्योंकि मिर्च में पानी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। कपड़े से पोंछने के बाद इन्हें आप थोड़ी देर फैला दीजिए तो जितना भी पानी रहेगा वो सूख जाएगा, बिल्कुल इसी प्रकार से। और फिर मिर्च के आप ना डंठल को नाइफ से काट लीजिएगा। नाइफ से भी आप काट सकते हैं या फिर इनको हाथों से भी तोड़ सकते हैं, क्योंकि हाथों से तोड़ने में ना बहुत आसानी होती है और ये जल्दी से टूट जाते हैं। बिल्कुल इसी प्रकार से मिर्च के सभी डंठलों को तोड़ करके एक साथ तैयार कर लेंगे। इसके बाद हम मिर्च में ना बीच में से कट लगाते जाएँगे और दो पार्टों में डिवाइड कर लेंगे, यानी हमें बीच में से कट लगा करके इनको अलग-अलग पार्टों में डिवाइड कर लेंगे। जो मोटी और बड़ी मिर्च है उनको दो पार्टों में काट लेंगे और फिर उनको बीच में से कट लगा देंगे। मिर्च को हम छोटे गोल पीसों में भी काट कर तैयार कर सकते हैं, पर मुझे जो तरीका अच्छा लगा मैंने तैयार कर लिया है। इस तरीके से सारी मिर्च को तैयार करने के बाद मसाले की तैयारी कर लेते हैं। हमने एक छोटी सी कढ़ाई ली हुई है जो आयरन की है, इसमें पाँच चम्मच मेथी के दानों को डाल दिया है। मसालों का मेज़रमेंट करने के लिए हमने इसी प्रकार के स्पून का यूज़ किया है जो प्राय प्राय सभी के यहाँ पर मिल जाते हैं। गैस की फ्लेम हाई टू मीडियम करके दानों को दो से तीन मिनट तक रोस्ट कर लेंगे। मेथी की तासीर गर्म होती है, घुटनों का दर्द और शीत की बीमारियाँ जो होती हैं इसके यूज़ से कम हो जाती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं दाने तीन से चार मिनट में ही बढ़िया तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। इनको प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी कढ़ाई में हम मस्टर्ड सीड्स के दानों को भी रोस्ट कर लेंगे। तो उसी मेजरमेंट से हमने छः चम्मच मस्टर्ड सीड्स के दानों को लिया है। दो से तीन मिनट तक इन्हें भी रोस्ट कर लेते हैं। दाने बहुत जल्दी रोस्ट हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया तरीके से दाने क्रिकल हो रहे हैं। इन्हें भी प्लेट में निकाल लेते हैं। दो चम्मच क्यूमन सीड्स ले लेते हैं। इन्हें भी गरम कढ़ाई में रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट तक और बढ़िया से रोस्ट होने के बाद प्लेट में निकाल लेंगे। और सभी मसाले अलग-अलग भी ग्राइंड कर सकते हैं या आप चाहें तो इकट्ठा भी इन्हें ग्राइंड करके तैयार कर सकते हैं, पर हमने मसालों को अलग-अलग ग्राइंड किया है। जीरे, मेथी और सरसों के दाने ग्राइंड करके तैयार करने के बाद हमने जो दो डले लहसुन के लिए हैं उन्हें छील करके तैयार कर लेना है।
पचास से साठ ग्राम के लगभग अदरक को ले लेंगे, इसे भी छील करके तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हमने अदरक को कद्दूकस कर लिया है और लहसुन को मोटा मोटा कुचल लिया है। आपको जैसा आसान लगे आप कर सकते हैं। और जितना मसाला है, यानी कि राई और मेथी हमने जितना लिया है ना, उसके अनुपात में हमें नमक लेना है। नमक अचार में कम नहीं होना चाहिए, वरना अचार के ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। सभी मसालों को एक साथ मिर्च में डाल देंगे। आप हींग वगैरह का इस्तेमाल करते हैं तो उसे भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ भी मसाले का इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन अचार का मसाला इतना बढ़िया बनकर के तैयार हुआ है कि खुशबू सारे घर में फैल चुकी है। और जो अदरक और लहसुन हमने इस्तेमाल किया है उसे हम कच्चा ही इस्तेमाल करेंगे। अब दो चम्मच के जितना हल्दी डाल देंगे, इसे बढ़िया सा कलर भी आ जाएगा। और हमने जो नींबू का रस यहाँ पर डाला है, आप इसके जगह पर आमचूर पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मीडियम साइज़ के मेरे पास पाँच से छः नींबू थे तो उसका रस निकाल लिया है और इसे हम डाल देंगे। सभी मसालों को मिर्च के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि मसाले और मिर्च एक साथ हो जाएं, यानी कि अच्छे से लटपटा जाए। और नींबू के रस की अगर ज़रूरत है तो और भी डाल सकते हैं। मिर्च ना अच्छे से गीली हो जाती हैं तो और भी बढ़िया टेस्ट आ जाता है। पर मेरे पास अभी नींबू कम थे तो मैंने थोड़ा सा नींबू का रस कम इस्तेमाल किया है। अब अच्छे से मिक्स करने के बाद इन्हें एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख सकते हैं। आप देख सकते हैं मसाला मिक्स करने के बाद अचार तैयार हो चुका है। एयर टाइट कंटेनर लेंगे और उसमें अचार को भर देंगे। तो अचार आठ से दस दिन यानी कि एक सप्ताह के बाद खाने लायक हो जाएगा। indian's kitchen queen में आप सहजन फली के अचार की रेसिपी भी देख सकती हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप अचार खाने के शौकीन हैं तो कब आप ये अचार तैयार करने वाले हैं, आपने कभी इस तरीके का अचार तैयार किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको इसका टेस्ट कैसा लगता है। फिर मिलते हैं ऐसे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।